Hello everyone, my name is Parth and welcome back to my YouTube channel. हमने last time modern periodic table का पूरा स्ट्रक्चर पढ़ा था। तो लेफ्ट में था s block, राइट में है p block, बीच में है d block एंड नीचे है f block. आपको याद है कि नहीं है? फिर देर आर 18 वर्टिकल कॉलम्स जिसको ग्रुप्स बोलते हैं। देर आर 7 हॉरिजॉन्टल रोज जिनको पीरियड्स बोलते हैं। हमने 1 टू 20 elements भी पढ़े। Hi hello listen to BBC news on Friday night, ना मांगो अल्लाह से पेप्सी, सोडा, कोला और काजू कतली। एंड नीचे f block जो है उसमें लैंथेनाइड सीरीज होती है और एक्टिनाइड सीरीज होती है। इतना याद है? And if you are new to the channel, अरे SUBSCRIBE कर दीजिए, video को शेयर भी करना और लाइक भी करना, मुझे बहुत अच्छा लगेगा। तो चलिए थोड़ा आगे जाते हैं। Let us understand the periodic trends in the modern periodic table. तो सबसे पहली बात, व्हाट आर periodic trends, इसका मतलब क्या होता है? देखिए बच्चों, when the properties of elements in a period or a group are compared, जब एलिमेंट की प्रॉपर्टी को कंपेयर करते हैं या तो पीरियड में या तो ग्रुप में, उनके प्रॉपर्टी में कुछ रेगुलरिटी ऑब्जर्व होती है। Are you understanding? Element के प्रॉपर्टी में क्या मिल रहा है? Regularity. That regularity is called as periodic trend of the modern periodic table. तो हम कौन सी प्रॉपर्टीज पढ़ने वाले हैं? We will understand atomic size में क्या वेरिएशन आ रहा है, metallic non metallic character में क्या वेरिएशन आ रहा है एंड valency में क्या वेरिएशन आने वाला है। ये तीन प्रॉपर्टी देखेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले देखेंगे Atomic size क्या होती है। बच्चों, Atomic size को आप एटॉमिक रेडियस भी बोल सकते हो। तो इसका डेफिनेशन क्या है? Atomic radius is the distance between the nucleus of the atom and its outermost shell. Now यहां पे जो आपको एटम दिख रहा है इसमें एक शेल है, किसी किसी एटम में दो शेल होंगे, किसी में तीन शेल, किसी में चार शेल। तो एटॉमिक रेडियस क्या है? न्यूक्लियस से लेके आउटरमोस्ट शेल तक का जो डिस्टेंस है उसको हम बोलते हैं एटॉमिक रेडियस। सिंपल सी बात है। अब बच्चों, atom is very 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 small, तो उसका एटॉमिक रेडियस भी बहुत छोटा होगा। तो उसको मेजर करने के लिए कौन सा यूनिट यूज करेंगे? देखिए, it is expressed, atomic radius is expressed in the unit picometer, PM, which is even smaller than a nanometer. बच्चों, नैनोमीटर होता है 10 to the power minus 9 meter and picometer देखिए क्या है, it is 10 to the power minus 12 meter. It is very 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 small. Are you understanding? Atomic size का मतलब समझ में आ गया। अब इसमें वेरिएशन क्या दिखेगा? देखिए, अगर मैं लेफ्ट टू राइट जा रहा हूं इन अ पीरियड, आपको पता है ना लेफ्ट टू राइट अगर हम जाते हैं तो एटॉमिक नंबर इंक्रीज होता है, लेकिन शेल सेम रहता है।
तो सबसे पहली बात, number of shells will remain same. अगर हम सेकेंड पीरियड की बात करें, कितने शेल होते हैं? दो शेल। थर्ड पीरियड तीन शेल, फोर्थ पीरियड चार शेल, बराबर है। लेकिन लेफ्ट टू राइट क्या होगा? वैलेंस इलेक्ट्रॉन इंक्रीज होते हैं, एटॉमिक नंबर बढ़ता है, वैलेंस इलेक्ट्रॉन विल इंक्रीज, बराबर। तो एग्जांपल देखते हैं, लिथियम एटम लिया है, एटॉमिक नंबर इज थ्री, बराबर, इसका इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन इज टू कॉमा वन। तो कहना इसे इसके न्यूक्लियस में तीन प्रोटॉन है, एटॉमिक नंबर तीन है तो प्रोटॉन तीन होंगे। फिर उसके बाद आता है बेरिलियम, जिसका एटॉमिक नंबर है फोर, इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन टू कॉमा टू, तो इसके न्यूक्लियस में चार प्रोटॉन होंगे। तो कहना इसे लिथियम से बेरिलियम में एक प्रोटॉन बढ़ा, न्यूक्लियर चार्ज बढ़ा। बच्चों ध्यान से सुनना मैं क्या बोल रहा हूं, न्यूक्लियर चार्ज इंक्रीज हुआ। तो जैसे ही न्यूक्लियर चार्ज बढ़ता है, जो इलेक्ट्रॉन है ना बाहर, वो अंदर की तरफ पुल होते हैं। बच्चों आपको पता है protons are positive, electrons are negative and they attract each other. तो जैसे ही प्रोटॉन इंक्रीज हो रहा है, इलेक्ट्रॉन्स के ऊपर का जो फोर्स एग्जर्ट हो रहा है वो बढ़ जाएगा and electrons will be pulled to a greater extent, अंदर की तरफ खींचेंगे, बराबर है। तो हम क्या लिखेंगे? Due to the increased nuclear charge, electrons are pulled towards the nucleus to a greater extent and because of that size of the atom will decrease. तो देखिए भाई, जो इलेक्ट्रॉन है वो पुल हो रहे हैं अंदर एंड एटम का साइज छोटा हो गया। तो जैसे ही हम लेफ्ट टू राइट जा रहे हैं in a period, एटॉमिक नंबर बढ़ रहा है, प्रोटॉन्स बढ़ रहे हैं, न्यूक्लियर चार्ज बढ़ रहा है, एटम का साइज कम होते जाएगा। बेरिलियम के बाद आएगा बोरॉन, फिर आएगा कार्बन, फिर आएगा नाइट्रोजन, ऑक्सीजन, फ्लोरीन। तो जैसे ही आप राइट में जा रहे हो, एटम का size will keep on decreasing. Simple बात समझ में आई, यस और नो? चलिए आगे जाते हैं। If we take a look at down the group, यहां पे s block दिख रहा है, फर्स्ट ग्रुप में हाइड्रोजन है, लिथियम है और सोडियम है। अब हाइड्रोजन का एटॉमिक नंबर इज वन, एक ही शेल है उसके पास। लिथियम एटॉमिक नंबर थ्री, दो शेल है। सोडियम एटॉमिक नंबर इलेवन, तीन शेल है। तो आप देख के ही बता दो यार, जैसे ही आप डाउन द ग्रुप जा रहे हो, शेल बढ़ रहा है, शेल बढ़ेगा तो एटॉमिक रेडियस बढ़ेगा, Atomic size बढ़ेगी, सिंपल। तो down the group what will happen? Number one, number of shells will increase, size will increase. But एक बात बताइएगा, लिथियम में, सोडियम में, हाइड्रोजन में आउटर मोस्ट शेल में एक ही इलेक्ट्रॉन है, तो कैन आई से valence electron will remain same down the group, simple. तो मुझे बताओ क्या वेरिएशन ऑब्जर्व हुआ? अगर आप लेफ्ट टू राइट जा रहे हो तो सबसे पहली बात atomic size will decrease, left to right atomic size decrease हो रही है, डाउन द ग्रुप जा रहे हो, शेल बढ़ रहे हैं तो Atomic size इंक्रीज हो रही है। यहां तक बात बिल्कुल समझ में आ गई है।
तो चलिए सेकंड प्रॉपर्टी देखते हैं। तो बच्चों अब देखते हैं सेकंड प्रॉपर्टी में क्या वेरिएशन आने वाला है। सेकंड प्रॉपर्टी है metallic and non metallic character. लेकिन बच्चों आपको नमक पता है, कॉमन सॉल्ट, ये जो नमक है इसका साइंटिफिक नेम होता है सोडियम क्लोराइड, NaCl। एंड ये जो NaCl है it is a ionic compound. Ionic compound मतलब इसमें एक कैटायन होता है और एक एनायन होता है, उनके बीच में एक आयोनिक बॉन्ड बनता है। तो देखो भाई, सोडियम जो है वो है मेटल, क्लोरीन जो है वो है नॉन मेटल, एंड सोडियम बनाता है cation, positively charged ion, and chlorine जो है नॉन मेटल वो बनाएगा एनायन, नेगेटिवली चार्ज्ड आयन। बात बराबर है, लेकिन इसके पीछे भी एक रीजन है। मेटल्स कैटायन क्यों बनाते हैं, नॉन मेटल्स एनायन क्यों बनाते हैं, उसके पीछे का रीजन ध्यान से सुनना बच्चों। आपको नोबल गैसेस पता है ग्रुप 18 में जो होती है, उनके आउटर मोस्ट शेल में, वैलेंस शेल में 8 इलेक्ट्रॉन्स होते हैं, ठीक है। तो यहां पे क्या हो रहा है देखिए, हीलियम, हीलियम का बात अलग है, उसके पास दो ही इलेक्ट्रॉन है तो उसके पास डुप्लेट स्टेट होता है। लेकिन उसके नीचे देखिए neon, argon, krypton, xenon, radon, पूरा इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन याद नहीं रखना है, सिर्फ लास्ट में देखिए 8 8 8 8 8 है, तो सबके वैलेंस शेल में 8 इलेक्ट्रॉन्स हैं। देख लो आर्गन एटम देख लेते हैं, two comma eight comma eight, outer most shell में 8 इलेक्ट्रॉन्स हैं। इस अरेंजमेंट को हम बोलते हैं ऑक्टेट स्टेट, एंड इसको काफी स्टेबल माना जाता है। मतलब ये जो नोबल गैसेस है ना, they are the most stable atoms. तो बाकी के भी जो एटम्स हैं, सोडियम है, क्लोरीन है, मैग्नीशियम है, सबको अपने वैलेंस शेल में 8 इलेक्ट्रॉन्स चाहिए, उनको भी ऑक्टेट स्टेट चाहिए, उनको भी स्टेबल होना है। आर यू अंडरस्टैंडिंग? हर एक एटम की बचपन से इच्छा है कि हमें स्टेबल होना है, हमें ऑक्टेट स्टेट चाहिए। तो ये लोग क्या करते हैं देखिए, चलो let us talk about sodium. Atomic number is 11, electronic configuration रहेगी 2,8,1, आउटर मोस्ट शेल में 1 इलेक्ट्रॉन। तो इसके लिए इजी क्या है, टू गेन 7 इलेक्ट्रॉन्स या to lose that 1 electron. Simple सी बात है, एक इलेक्ट्रॉन दे देगा तो स्टेबल हो जाएगा। एंड दूसरी बात, इसका न्यूक्लियर चार्ज कम है, तो वो जो एक इलेक्ट्रॉन है ना, वैलेंस इलेक्ट्रॉन, उसको टाइटली पकड़ के नहीं रखा है, तो sodium can easily lose 1 electron, दे देगा भाई, इसको कोई तकलीफ नहीं है, सिंपल। क्लोरीन की बात करें, 17, एटॉमिक नंबर 17 है, इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन 2,8,7, आउटर मोस्ट शेल में 7 इलेक्ट्रॉन है, क्या करेगा, 7 इलेक्ट्रॉन लूज करेगा कि एक इलेक्ट्रॉन गेन कर लेगा? क्या इजी है, to gain 1 electron, simple. And इसका न्यूक्लियर चार्ज ज्यादा है, तो आउटर मोस्ट इलेक्ट्रॉन्स को टाइटली पकड़ के रखा हुआ है, सिंपल। तो नॉन मेटल है ना ये, तो इसके लिए इजी क्या है, टू गेन इलेक्ट्रॉन।
Metals can easily lose electron, non metals can easily gain electron. तो देखो भाई, सोडियम अपना एक इलेक्ट्रॉन दान कर देगा, क्लोरीन उसको एक्सेप्ट कर लेगा। आपको दिख रहा है? अब मुझे बताइए सोडियम का क्या हो गया? 2,8 स्टेबल हो गया। क्लोरीन का हो गया 2,8,8, ये भी स्टेबल हो गया, बट चार्ज आ गया। 2,8 के ऊपर देखिए प्लस चार्ज है, वो कैटायन बन गया, एंड क्लोरीन के ऊपर नेगेटिव चार्ज आ गया, वो एनायन हो गया। एंड अभी चार्ज आने के बाद they will attract each other, उनके बीच में आयोनिक बॉन्ड बनेगा एंड सोडियम क्लोराइड बन जाएगा। तो यहाँ पे ये पूरे कहानी का तात्पर्य क्या है, कंक्लूजन क्या है? देखिए बच्चों, मेटल एंड नॉन मेटल का डिफरेंस आपको बता देता हूँ। मेटल क्या करेगा, नंबर ऑफ वैलेंस इलेक्ट्रॉन कम होते हैं, पहली बात, एंड दूसरी बात न्यूक्लियर चार्ज कम होता है। न्यूक्लियर चार्ज कम है तो आउटर इलेक्ट्रॉन्स को टाइटली पकड़ के नहीं रखा है, तो metal can easily lose electron. Can I say they have a tendency, tendency मतलब उनकी आदत है, tendency to lose electron, and because of that इस टेंडेंसी को बोलते हैं इलेक्ट्रोपॉजिटिविटी। मेटल्स आर इलेक्ट्रोपॉजिटिव मतलब क्या, वो लोग इलेक्ट्रॉन लूज करते हैं। इलेक्ट्रोपॉजिटिव मतलब इलेक्ट्रॉन लूज करते हैं। तो नॉन मेटल में क्या बोलेंगे, number of electrons, valence electron is more, पहली बात। दूसरी बात nuclear charge is more. Nuclear charge ज्यादा है तो आउटर इलेक्ट्रॉन्स को टाइटली पकड़ के रखा है, तो इलेक्ट्रॉन लूज नहीं करेगा, क्या करेगा, गेन करेगा। तो they have a tendency to gain electrons and this tendency is called as electronegativity. तो इलेक्ट्रोनेगेटिविटी क्या है, गेन करना। इलेक्ट्रोपॉजिटिविटी क्या है, लूज करना। समझ में आ रही है बात? अरे हाँ है ना। तो अब देखें वेरिएशन क्या दिखता है इसमें। लेफ्ट टू राइट अगर हम पीरियड में जा रहे हैं तो आपको क्या वेरिएशन दिखेगा। देखिए लिथियम लिया एटॉमिक नंबर 3, beryllium atomic number 4, boron atomic number 5। मुझे बताइए देखकर Atomic size कम हो रही है जैसे हम लेफ्ट टू राइट जा रहे हैं। तो पहली बात, पहला point, atomic size will decrease. जितना साइज छोटा होगा उतना इलेक्ट्रॉन्स को टाइटली पकड़ के रखा हुआ है। मतलब अभी ये बोरॉन जो है वो इजीली इलेक्ट्रॉन्स लूज नहीं कर सकता। तो कैन आई से इलेक्ट्रोपॉजिटिविटी डिक्रीज हो रही है, the tendency to lose electron decrease हो रही है। तो can we से Metallic character भी डिक्रीज हुआ। नहीं समझे? Tendency to lose electron decrease हुई तो उसका Metallic character कम हो गया, non metallic character इंक्रीज होगा। तो सिंपल बच्चों, लेफ्ट टू राइट अगर आप जा रहे हो तो क्या हो रहा है, Metallic character कम होते जाएगा। सिंपल।
तो अगर हम डाउन द ग्रुप देखें, डाउन द ग्रुप क्या हो रहा है, देखिए हाइड्रोजन लिया है 1 शेल, लिथियम लिया है 2 शेल 2,1, एंड सोडियम लिया है 2,8,1, 3 शेल है। Atomic size इंक्रीज हुई, सबसे पहला पॉइंट Atomic size इंक्रीज हुई। जितना Atomic size बड़ा होगा उतना वो आउटर इलेक्ट्रॉन, वैलेंस इलेक्ट्रॉन दूर है, तो उसको हम टाइटली पकड़ नहीं सकते। तो जैसे ही आप डाउन द ग्रुप जा रहे हो, the tendency to lose electron increases. तो कहना इसे इलेक्ट्रोपॉजिटिविटी इंक्रीज हो रही है डाउन द ग्रुप, तो Metallic कैरेक्टर इंक्रीज हो रहा है डाउन द ग्रुप। समझे कि नहीं बच्चों? तो मुझे बताइए वेरिएशन आपको क्या दिखा। ये देखिए आपको जिगजैग लाइन दिख रही है, ये है मेटलॉइड्स। मेटलॉइड्स के लेफ्ट में मेटल्स हैं और मेटलॉइड के राइट में नॉन मेटल्स हैं। तो जैसे ही हम लेफ्ट टू राइट जा रहे हैं Metallic कैरेक्टर कम हो रहा है, मेटल्स के बाद बीच में मेटलॉइड है एंड मेटलॉइड के बाद नॉन मेटल है। Metallic कैरेक्टर क्या हो रहा है, डिक्रीज हो रहा है left to right. Down the group क्या हो रहा है, Metallic कैरेक्टर इंक्रीज हो रहा है। बात समझ में आई है? तो चलिए लास्ट प्रॉपर्टी देख लेते हैं। तो बच्चों देख लेते हैं हमारी third property, that is valency. इसमें क्या होगा, let us see. It is the ability of an atom to gain और लूज इलेक्ट्रॉन। मतलब एक एटम कितने इलेक्ट्रॉन गेन करेगा या तो कितने इलेक्ट्रॉन लूज करेगा। लेकिन ये गेन और लूज क्यों करेगा? To achieve the noble gas configuration. मतलब उसको एटम को आउटर इलेक्ट्रॉन कितने चाहिए, 8, ऑक्टेट स्टेट चाहिए, स्टेबल होना है। तो फॉर दैट वो एटम कितने इलेक्ट्रॉन गेन करेगा या कितने इलेक्ट्रॉन लूज करेगा, उसको ही बोलते हैं Valency. एंड Valency से आपको एक और चीज पता चलेगी, it refers to the ability of an element to combine with other element. मतलब एक एटम दूसरे कितने एटम्स के साथ कंबाइन हो सकता है कंपाउंड बनाने के लिए, ये भी आपको पता चलेगा बाय इट्स Valency. तो देखते हैं, एग्जांपल देता हूं आपको। देखिए हमारा प्यारा सोडियम एटॉमिक नंबर 11 2, 8, 1, इसको अगर स्टेबल होना है क्या करेगा, एक इलेक्ट्रॉन लूज कर देगा, ठीक है। मैग्नीशियम 2, 8, 2, एटॉमिक नंबर है 12, इसको स्टेबल होना है क्या करेगा, 2 इलेक्ट्रॉन्स लूज कर देगा। तो यहां पे बताइए सोडियम के Valency रहेगी 1, मैग्नीशियम की Valency रहेगी 2। तो वैसे ही क्लोरीन ने क्या किया था, एटॉमिक नंबर 17 क्या किया था याद कीजिए, एक इलेक्ट्रॉन गेन किया था, तो उसका भी Valency क्या है, 1। What is valency? Ability to gain और लूज। अगर आप गेन एक इलेक्ट्रॉन कर रहे हो तो आपकी Valency 1 है, या तो आप लूज एक इलेक्ट्रॉन कर रहे हो तो भी आपकी Valency 1 है, आपकी नहीं एलिमेंट की Valency, ठीक है। तो इसमें देखते हैं वेरिएशन क्या दिखता है।
हम लोग थर्ड पीरियड में लेफ्ट टू राइट जा रहे हैं। थर्ड पीरियड में आपको याद है क्या आता है? ना मांगो अल्लाह से पेप्सी, सोडा, कोला और, तो हम लोग सोडियम से चालू करते हैं। Two comma eight comma one क्या करेगा? एक इलेक्ट्रॉन है, क्या करेगा? लूज कर देगा। Valency क्या है? वन है। Magnesium two comma eight comma two, दो इलेक्ट्रॉन क्या करेगा? लूज कर देगा। Valency क्या है? Two. Thirteen aluminium two comma eight comma three क्या करेगा? तीन इलेक्ट्रॉन लूज कर देगा। Valency क्या है? थ्री। फोर्टीन आता है silicon, silicon two comma eight comma four. अभी ये बंदा जो है सिलिकॉन, ये ना तो इलेक्ट्रॉन गेन करता है ना तो इलेक्ट्रॉन लूज करता है। सिलिकॉन शेयर करता है इलेक्ट्रॉन, सिलिकॉन कोवैलेंट बॉन्ड बनाता है, चार इलेक्ट्रॉन शेयर करेगा, तो इसका भी Valency क्या है? फोर। लेकिन अब देखिए क्या होगा, fifteen phosphorus two comma eight comma five, अब ये नॉन मेटल है फॉस्फोरस, पांच इलेक्ट्रॉन लूज तो नहीं करेगा, तीन इलेक्ट्रॉन गेन करेगा, तो Valency हो जाएगी थ्री। गेन कर रहा है ना, तो Valency थ्री। फिर आता है sulphur two comma eight comma six, क्या करेगा? दो इलेक्ट्रॉन गेन करेगा, Valency क्या है? Two. Chlorine two comma eight comma seven क्या करेगा? वन इलेक्ट्रॉन गेन करेगा, Valency हो जाएगी वन। फिर आता है लास्ट में argon two comma eight comma eight, इसको कुछ भी गरज नहीं है, ना देगा ना लेगा, इसकी Valency है जीरो। तो भाई बताओ ट्रेंड क्या दिखा आपको? ऊपर से नीचे हम अगर, ऊपर से नीचे नहीं, लेफ्ट टू राइट जा रहे हो तो पहले इंक्रीज हुई Valency, फिर डिक्रीज हुई Valency. समझ में आई कि नहीं बात? ठीक है। फिर अगर हम डाउन द ग्रुप जाते हैं, भाई देख लो यहाँ पे सब लिखे हुए हैं, हेलीना के आरबीसी फरार, hydrogen, lithium, sodium, potassium, rubidium, caesium और फ्रांसियम। सबका इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन देख लेते हैं भाई। One two comma one, two comma eight comma one, two comma eight comma eight comma one, two comma eight comma eighteen comma eight comma one, two comma eight comma eighteen comma eighteen comma eight comma one, two comma eight comma eighteen comma thirty two comma eighteen comma eight comma one. पूरा याद रखने की जरूरत नहीं है, लेकिन सिर्फ लास्ट में देखिए भाई वैलेंस इलेक्ट्रॉन कितना है सबके पास, एक है ना, तो सबको अगर स्टेबल होना है तो क्या करेंगे, एक वैलेंस इलेक्ट्रॉन लूज कर देंगे। तो डाउन द ग्रुप Valency क्या हो रही है, रिमेन्स सेम, सबकी Valency क्या है, वन है। समझ में आई कि नहीं बात? तो देखो भाई क्या वेरिएशन दिख रहा है बताइए। लेफ्ट टू राइट अगर आप जा रहे हो तो Valency पहले इंक्रीज हो रही है फोर तक, फिर डिक्रीज होके जीरो हो जाएगी, बराबर है। डाउन द ग्रुप अगर आप जा रहे हो तो क्या हो रही है, Valency रिमेन्स सेम। तो यहां तक का आई थिंक आपको सारे प्रॉपर्टीज समझे होंगे, atomic size, metallic non metallic character and valency. इन तीनों के नोट्स छोटे-छोटे एंड में दिए हुए हैं, प्लीज एक बार देख लेना, लिख लेना, आपको अच्छा लगेगा। एंड अगर आपको मजा आया है, समझ में आया तो लाइक, लाइक कर दीजिए, शेयर कर दीजिए और SUBSCRIBE कर दीजिए टू माय चैनल, मुझे भी बहुत अच्छा लगेगा। And as usual thank you very much.